नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि PA Cold CP Tablet का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है। PA Cold CP Tablet को कैसे लेना चाहिए और PA Cold CP Tablet की वज़ा से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिसकस करेंगे कि PA Cold CP टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। PA Cold CP टैबलेट का उप्योग सर्दी जुखाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है। सर्दी जुखाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख नाक या गले में खुजली होना, छींक आना, नाक का बंध होना, गले में खराश होना और खासी होना आधी लक्षणों से राहत पाने के लिए PA Cold CP टैबलेट का उप्यो करती है, साइड इफेक्ट की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में PA Cold CP टैबलेट की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में PA Cold CP टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे उल्ती आ खाना आधी side effects PA cold CP tablet की वजह से हो सकते हैं, ज्यादा DOGE में PA cold CP tablet को लेने की वजह से liver damage हो सकता है, इसलिए आपको PA cold CP tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई DOGE में ही लेना चाहिए, अब हम discuss करेंगे की PA cold CP tablet को कैसे लेना recommended होता है, PA cold CP tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर PA cold CP tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, PA cold CP tablet की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको PA cold CP tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, 12 साल से कम उम्र के बच्चों को PA cold CP tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे की PA cold CP tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, PA cold CP tablet के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए, और PA cold CP tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्प्ता की आवशकता होती है, क्योंकि PA cold CP tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नीन अधिक आ सकती है, जुखाम खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपको PA cold CP tablet के साथ साथ हर रोज दिन में दो से लेकर तीन बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए, और बर्फ वज्यादा ठंडे पानी का सेवन न प्रुषों में prostate का size ज्यादा होने पर PA cold CP tablet को लेना recommended नहीं होता है, इसलिए इन conditions में डॉक्तर की सलाह के बिना PA cold CP tablet को नहीं लेना चाहिए, अगर किसी व्यक्ति को PA cold CP tablet या इसके किसी भी ingredient से allergy है, तो ऐसे व्यक्तियों को PA cold CP tablet का सेवन नहीं करना चाहिए, और ऐसे व्यक् प्रेगनेंट महिलाओं के लिए PA cold CP tablet का सेवन करना recommended नहीं है, और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर केवल ज्यादा जरूरत पढ़ने पर ही PA cold CP tablet को लेने की सलाह देते हैं, वैसे PA cold CP tablet मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है, लेकिन इसकी वज़ा से दू PA cold CP tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को PA cold CP tablet को नहीं लेना चाहिए, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प कर रही महिलाओं लेना चाहिए, और सकतायर आपकञ़ नहीं आपका य enख़ पसंद आपका शॉक्तर का्यए, और अटेए, जब कस अपका थाए, याला नहीता है, बहाँ जब का वीडियोग contest, तो दुद सekने हैं, और और रमार्ण से रहेना हैं, ठह ले इा खए, अड़ म